हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपका अपना YouTube चैनल मैथ स्टार पे। तो चलिए मैं आपको बात करता हूँ कि आज प्रभावित प्रतिशत का, प्रभावित प्रतिशत होता क्या है, प्रभावित प्रतिशत कहाँ यूज होता है, प्रभावित प्रतिशत का कारण क्या है, प्रभावित प्रतिशत से क्या बेनिफिट होता है, क्या लाभ होता है, क्या हानि होता है, ये जो है प्रभावित प्रतिशत से हम प्रभावित प्रतिशत से हम समझने का कोशिश करेंगे। और प्रभावित प्रतिशत का जो फार्मूला होता है वह हम आपको बता देते हैं। प्रभावित प्रतिशत का जो होता है वह होता है x plus y plus x बटा एक्स इंटू वाई बटा हंड्रेड। ये हम प्रभावित प्रतिशत का फार्मूला है, इसका नाम प्रभावित प्रभावित प्रतिशत। हम बात करते हैं प्रभावित प्रतिशत का। प्रभावित प्रतिशत का फार्मूला ये है। तो इस पे हम काम करेंगे। यदि आप सीखना चाहते हैं तो आप जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए, ऑल नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। सबसे पहले आपको वीडियो, सबसे पहले यदि चैनल को सब्सक्राइब किए रहे किए हैं तो आपको सबसे पहले वीडियो मिल जाएगा, ये आप लोग को पता है। तो हम बात करते हैं आज प्रभावित प्रतिशत का यूज कैसे करते हैं, काम कैसे करना है, हम आज ये सीखते हैं। बेसिक से सिखा रहे हैं, इसमें कोई लफड़ा का काम नहीं है, खाली देखते रहिए और आपका देखिए कैसे काम होता है। हम पहले आपको एक बात प्रभावित प्रतिशत में हमेशा याद रखेंगे कि जैसे क्या एग्जाम्पल की तरफ से लेते हैं, एग्जाम्पल लेते हैं, एग्जाम्पल ले रहे हैं कि 10% का मान के चलिए हमको वृद्धि हो रहा है और 10% का कमी हो रहा है। इस कंडीशन में हो सेम सेम है, 10% कमी है, 10% वृद्धि है। इस कंडीशन में यदि हो तो हम बोलेंगे भाई इसमें कभी भी वृद्धि नहीं होगा, ये हर वक्त कमी ही होगा। और यदि 10% वृद्धि हो फिर दोबारा 10% का वृद्धि हो, इस कंडीशन में हर वक्त वृद्धि होगा। ये बात आपको याद रखनी है।
याद रखना यही है कि जब सेम कंडीशन हो, जैसे दस का वृद्धि हो रहा है, दस का कमी हो रहा है, इस कंडीशन में हर वक्त कमी होगा और दस परसेंट का वृद्धि हो रहा है, फिर दोबारा भी दस परसेंट का वृद्धि हो रहा है, इस पर कभी भी कमी न होकर ये हर वक्त वृद्धि होगा। दो कंडीशन में यदि दोनों प्लस हो तो वृद्धि होगा और एक ही मतलब एक ही रुपया में दिया हो और एक बार प्लस एक बार माइनस तो उसमें कमी होगा। ये हम आपको बता दे रहे हैं और ये इसको बस इतना को ही याद रखना है कि सेम कंडीशन हो और सेम अमाउंट रहे तो उसमें कमी ही होगा, एक बार प्लस एक बार माइनस में। तो चलिए इसके ऊपर काम कैसे करते हैं। सबसे मेन बात होता है कि काम करना। फार्मूला तो याद कर लेते हैं, क्या करना है, फार्मूला तो हम याद कर लेते हैं, पर हमको यूज करना नहीं होता है। तो यूज करने के लिए हम आपको बताते हैं प्रभावित प्रतिशत का यूज कैसे किया जाता है, प्रभावित प्रतिशत का फार्मूला कैसे लगाते हैं। तो प्रभावित प्रतिशत का चलिए एक हम क्वेश्चन ले लेते हैं जो आपको बोर्ड पे दिखता होगा। तो कहा गया है यदि किसी पुरानी वस्तु की कीमत 20 परसेंट घटा दी जाए और फिर उसी की उसी कीमत दस दस प्रतिशत और घटा दी जाए तो कित तो कितनी तो कीमत में कुल कितनी कटौती हुई है। तो यहाँ पूछा गया है, देखिए यहाँ यहाँ सम कंडीशन नहीं दिया हुआ, यहाँ बीस परसेंट का एक बार जो है कटौती कर रहा है, फिर भी जो है उसके बाद भी दस परसेंट का कटौती, इसमें बोलेंगे दो बार कटौती कर रहा है, तो दो बार जो कटौती कर रहा है कितना रहा है, तो भाई कर रहा है कितना, एक बार में। एक नंबर का क्वेश्चन है ये, क्वेश्चन ये है जो बीस परसेंट का क्या हो रहा है, कमी हो रहा है, कटौती हो रहा है, फिर दस परसेंट का कटौती हो रहा है। इस कंडीशन में करेंगे, प्लस कर लेते हैं, एक्स कितना है बीस परसेंट गुना वाई कितना है दस प्रतिशत माइनस में दस प्रतिशत बटा में कितना है एक सौ। अब इस कंडीशन के इसको हम सॉल्व करते हैं। सॉल्व क्या करते हैं, इसको सॉल्व कर लेते हैं, एक जीरो एक जीरो ये कटा लेंगे, एक जीरो ये जीरो एक जीरो। देखिए क्या हो रहा है, बीस दस तीस कितना हो रहा है भाई, माइनस में तीस आ रहा है। उसके बाद प्लस गुना माइनस प्लस माइनस गुना माइनस प्लस, और प्लस गुना प्लस गुना प्लस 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 कितना हो रहा है भाई, दो गुना एक तो हो रहा है दो, तो दो लिख लेते हैं। अब दो लिख ले रहे हैं तो यहाँ तीस कितना है माइनस में, दो कितना हो रहा है प्लस में है दो। हम क्या करते हैं इसको, आंसर आ रहा है ट्वेंटी एट माइनस में है प्रतिशत है, ये कितना हो रहा है, कमी हो रहा है। तो चलिए दूसरा क्वेश्चन लेते हैं। दूसरा क्वेश्चन ये कर रहा है आपका कि बजट से बजट से पहले किसी कार की कीमत तीस परसेंट बढ़ाई जाती है और बजट में फिर दस परसेंट बढ़ाई जाती है, तो कार की कुल कीमत कितना हो रहा है। तो मान के चलिए कि कोई दुकानदार है, तो वह कार को पहले जो खरीदने के लिए गया था तो वह दस बीस तीस परसेंट पर लाया खरीद कर, फिर वह क्या जब बेचने समय वो क्या किया दस परसेंट का और ले रहा है। तो इस कंडीशन में कहेंगे ग्राहक को कितना देना पड़ता है, इसका कहना यही है इस हिसाब का। तो इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। क्या करा, फिर वही कंडीशन करना है, तीस परसेंट बढ़ा दिया गया, बढ़ाया गया है तो कोई दिक्कत है ही नहीं, प्लस फिर क्या किया दस परसेंट का बढ़ाया गया, तो फिर क्या करना है, इसको प्लस करना है, तीस बोला गया है और दस बोला गया है बटा एक सौ। उसके बाद कुछ करना ही नहीं है, करना क्या है इसको सॉल्व कर लेते हैं कटा के। देखिए कटा के हम सॉल्व कर लेते हैं, तीस दस चालीस प्लस दो तीन गुना एक करेंगे तीन, हम बोल सकते हैं तैंतालीस परसेंट का जो है वृद्धि हुआ है, तैंतालीस परसेंट का वृद्धि हो रहा है। हम अब लेते हैं अगला क्वेश्चन। फार्मूला यही रहेगा, फार्मूला जो है इसी पे काम करना है, इसी पे आधारित काम करना है प्रभावित प्रतिशत का। अब जो है आपको हम इस कंडी, एक कंडीशन बता दिए थे, यदि दो बार कमी हो, एक दो बार कमी होगा तो क्या होगा, दो बार एक बार कमी एक बार वृद्धि होगा तो क्या होगा, इस कंडीशन वाला बता दिया था आपको। तो यदि इस कंडीशन में हो तो चलिए उस कंडीशन वाला हम हिसाब लेते हैं। ये क्वेश्चन नंबर आपका तीन हो जा रहा है। तो बात करते हैं तीन नंबर का क्वेश्चन का। तीन परसेंट तीन नंबर का क्वेश्चन कर रहा है, तीन नंबर का क्वेश्चन कर रहा है, ये तीन नंबर हुआ आपका। तीन नंबर का क्वेश्चन कर रहा है, जल, जलकर में, जलकर में बीस परसेंट की वृद्धि हुई लेकिन उसी खपत बीस परसेंट कम हो गई, तो धन में खर्च में वृद्धि या कमी कितनी हुई। तो पूछ रहा है भाई बा कि जब जलकर में जो है बीस परसेंट का वृद्धि हो गया, उसका खपत जो है, खपत में क्या हुआ तो दस परसेंट का कमी हो गया, कम हो गया। तो इस पर क्या बोले तो देखिए दो कंडीशन करा है, बीस परसेंट प्लस और बीस परसेंट कमी। इसी कंडीशन में हो तो कभी भी वृद्धि नहीं होगा, कभी भी, कभी भी वृद्धि नहीं होगा इस पर, ये कभी भी वृद्धि नहीं होगा। इस पर हर वक्त क्या होगा, ऐसा कंडीशन में कमी होगा, ये चार परसेंट का कमी होगा। तो देखिए आप बोलिएगा इतना चार परसेंट कैसे कमी होगा, तो चलिए हम निकाल को आपको बताते हैं चार परसेंट कमी कैसे होता है। तो कमी जो होता है कैसे होता है, तो बीस परसेंट का वृद्धि हुआ है, फिर क्या कह रहा है बीस परसेंट का कमी हो रहा है, बीस परसेंट वृद्धि बीस परसेंट कमी, ये जीरो ये जीरो कैंसिल, ये जीरो ये जीरो कैंसिल। अब देखिए बीस परसेंट प्लस बीस परसेंट माइनस, ये दोनों कट गया, दो दूनी चार, ये माइनस में है यहाँ पे, ये आपका ऐसे ब्रैकेट में होगा, तो दो दूनी चार प्लस गुना माइनस माइनस, तो माइनस चार परसेंट क्या होगा, कमी होगा। अब जो है ये चार नंबर का क्वेश्चन आ रहा है, चार नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या कर रहा है, ये चार नंबर का आपका क्वेश्चन कहा क्या रहा है, कह रहा है ए का वेतन, ए का वेतन चालीस परसेंट बढ़ा, बढ़ाया गया। ए है कोई वस्तु है, कोई भी व्यक्ति है, ए का वेतन चालीस परसेंट बढ़ाया गया और फिर बीस परसेंट घटाया गया, तो कुल मिलाकर ए का वेतन कितना बढ़ा। तो निकाल लेते हैं, चालीस परसेंट क्या क्या है बढ़ाया गया, तो चालीस परसेंट बढ़ा दिया, क्या क्या है बीस परसेंट घटा लिया, तो बीस परसेंट घटा लिया, चालीस परसेंट बढ़ा बीस परसेंट घटा, तो एक सौ और एक सौ बटा में एक सौ दे देंगे। तो अब इसको सॉल्व कैसे करते हैं, देखिए ये जीरो ये जीरो कैंसिल, ये जीरो ये जीरो कैंसिल, तो देखिए हो क्या रहा है, यहाँ क्या हो रहा है भाई, यदि इसको हम सॉल्व डायरेक्ट भी करते हैं, डायरेक्ट भी कर लीजिए, वैसे भी हम कर सकते हैं। तो चलिए हम करते क्या है, एक स्टेप और लिख लेते हैं समझाने के लिए। चालीस माइनस बीस, तो देखिए माइनस गुना प्लस माइनस चार दूनी आठ हो गया। अब क्या करें, चालीस माइनस ये इसमें से डायरेक्ट हटाइए तो कितना हो रहा है, इसको जोड़िएगा, प्लस माइनस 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 बीस आठ अट्ठाईस, अट्ठाईस हो रहा है। हो कितना रहा है, ये बारह परसेंट का वृद्धि हो रहा है, बारह परसेंट का वृद्धि हो रहा है। देख रहे हैं कितना मज़ा आ रहा है क्वेश्चन बनाने में, सिर्फ आपको समझाने के लिए। यदि आप प्रयास करते हैं तो आपसे बहुत अच्छा तरीका से बन जाएगा, बहुत इजी से बन जाएगा आपको। खाली सिर्फ समझना है क्वेश्चन क्या कह रहा है। कितना आदमी जानते होंगे, जो नहीं जानते हैं वह सीखिए, जो जानते हैं उसके लिए बहुत अच्छा है, जो नहीं जानते हैं वह सीखने का प्रयास कीजिए। आज हम सिखाएंगे, जैसे हो आपको हम सिखाने का प्रयास कर रहे हैं और आप सीखिए। फिर कह रहा है एक भूमि की कीमत मानसून के दे, देरी के कारण बारह परसेंट घट जाती है और उपवादक जो उपवादक जो है वह उत्पादक जो है वह चार परसेंट घट जाता है, तो प्राप्त राज्य स्वर्ग पर कितना प्रभाव पड़ेगा। तो चलिए निकालते हैं। यह पाँच नंबर का आपका क्वेश्चन हो जाएगा। तो क्या बोला है भैया, बारह परसेंट घटा है, फिर चार परसेंट घट गया, दो बार कंडीशन घटा है, एक बार बारह परसेंट का, फिर एक बार चार परसेंट का। इसी तरह करेंगे, प्लस बारह परसेंट, उसके बाद गुना चार प्रतिशत बटा एक सौ। इस कंडीशन को आप सॉल्व करते हैं। करते कैसे हैं देखिए, इससे हमको सीखना है तो क्या सीखते हैं कैसे, तो ये चार और बारह माइनस सोलह लिख सकते हैं। अब इसको हम तोड़ लेते हैं, प्लस माइनस गुना माइनस प्लस, अब प्लस हो गया। अब इसको हम चार से पहले कटा लेते हैं, चार से कटाएंगे, चार एक चार, पच्चीस चौका सौ। ऐसे भी आप कर सकते हैं और डायरेक्ट भी कर सकते हैं। तो चलिए इसको घटाने का प्रयास करते हैं। तो प्लस हो गया, तो इसको गुना करेंगे तो यह बारह बटा पच्चीस।
अब इसको आप सोल्व कीजिए। आप सोल्व करने में थोड़ा समय लगेगा पर आप सीख जाइएगा। सोल्व करते हैं सबसे पहले, अब इसको पच्चीस ले लीजिए, पच्चीस को सोलह से गुना कीजिए, पच्चीस को सोलह से गुना कीजिएगा आप तो ये हो जाएगा आपका सोलह पंचा, सोलह पंचा अस्सी, कितना बच रहा है ये आठ, सोलह दूनी बत्तीस, आठ चालीस, ये माइनस में है और यहाँ कर देंगे बारह। अब देखिए जब इसको हम घटाते हैं चार सौ में प्लस है, इसको हम घटाते हैं बारह, यदि हम घटा लेते हैं इजीली से ये आठ हो जाएगा और ये भी आठ होगा और ये तीन हो जाएगा। इसमें हम यदि पच्चीस से हम भागा दे रहे हैं, देखिए कंडीशन क्या हो रहा है, पच्चीस से यदि हम भागा दे रहे हैं एक बार में तो ये कितना निकल के आ रहा है तीन और एक, तो पच्चीस पंचा सवा सौ, कितना हो रहा है पच्चीस पंचा सवा सौ, पाँच बार में खा रहा है एक सौ पच्चीस, ये कितना निकल के आ रहा है तीन एक। ठीक है, अब जो है फिर हम देंगे दशमलव, फिर निकालेंगे, मतलब इसी तरह चलते रहेगा। ये जो है आप करिएगा, आपको कट के आ जाएगा आपका पूरा कैलकुलेशन कीजिएगा आप, तो आपका आएगा पंद्रह पॉइंट, इसका कटाइएगा तो आपको निकल के आएगा पंद्रह दशमलव पाँच दो प्रतिशत का कमी होगा। ये आपका आ गया। आप ऐसा भी कर सकते हैं, डायरेक्ट इसको कटा नहीं कटाते, डायरेक्ट करते और आप डायरेक्ट माइनस कर लेते तो यहाँ से आसानी से निकल जाता आपका आंसर। ये आंसर आपका आ गया है। फिर चलिए आपको लेते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन में कह रहा है, चलिए छः नंबर का क्वेश्चन कर रहा है, छः नंबर का क्वेश्चन कर रहा है, एक कपड़ा की कीमत पंद्रह परसेंट घटाने पर उसकी बिक्री में पैंतीस परसेंट की वृद्धि हो जाती है, तो उस कपड़ा कुल कपड़ा उसे प्राप्त कुल कितनी धनराशि कितने प्रतिशत बदलाव होगा। भाई फिर से सुन लीजिए एक बार, एक दुकानदार जो है वह जो है पंद्रह परसेंट का क्या कर रहा है, कपड़ा दुकानदार है वह पंद्रह परसेंट का पहले छूट दे रहा है, तो उसका जो है वृद्धि बिक्री जो है पैंतीस परसेंट बढ़ जा रहा है। इसका कहना यह है कि जब दुकानदार पैंतीस परसेंट का छूट दे रहा है तो पैंतीस परसेंट उसको फायदा हो रहा है। तो इसको हम निकाल लेते हैं। निकालने का तरीका जो आपको पता होगा कैसे निकाल रहे हैं, तो चलिए हम निकालते हैं। कह क्या है, पंद्रह परसेंट घटा दिया, चलिए पंद्रह परसेंट घटा दिए, उसके बाद पैंतीस परसेंट वृद्धि हो गया, चलिए पैंतीस परसेंट कर लेते हैं, पंद्रह परसेंट कमी पैंतीस परसेंट वृद्धि बटा एक सौ। अब जो है इसको काट कूट कीजिएगा तो निकल जाएगा पाँच सित्ता पैंतीस, पाँच चौका बीस, पाँच तिया पंद्रह, पाँच चौका बीस, ठीक। अब देखिए इसको सॉल्व करते हैं, ये इसको घटाइएगा, जब पैंतीस में से पंद्रह घटाइएगा तो कितना बचेगा भाई, तो बीस बचेगा, प्लस प्लस तो नहीं, प्लस गुना माइनस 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 कितना का, तो सत्या इक्कीस, इक्कीस बटा चार। अब इसका यहाँ ने कुछ तो क्या है, एक है, ये दोनों का एलसीएम लेंगे कितना होगा चार। अब चार होगा, जब चार में एक से भगा दीजिए तो कितना भाई हो निकल रहा, चार निकलेगा। चार को बीस से गुना करेंगे तो कितना होगा अस्सी, माइनस चार में चार से भगा देंगे तो एक, और एक को इक्कीस से गुना कर देंगे कितना आएगा भाई इक्कीस। इसको कीजिएगा तो फिफ्टी नाइन, ये फिफ्टी नाइन आ गया आपका, फिफ्टी नाइन बटा फोर। अब इसको सॉल्व जब कीजिएगा तो आपको, जब आप सॉल्व करिएगा इसको तो आपको निकलेगा एक बार में चार चौके सोलह, तीन पूर्णांक चार, सोलह पूर्णांक तीन बटा चार प्रतिशत जो आपका वृद्धि होगा। क्या होगा भाई, तो वृद्धि होगा। आप ये बोल सकते हैं कि ये वृद्धि हुआ। तो फिर तो आप लोग निकालने के लिए सीख गए। तो हम लेते हैं अगले क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आप जो है वीडियो को रोक के बनाने का प्रयास कीजिए, नहीं बनेगा तो फिर वीडियो को चालू कीजिए और देखिए किस तरह से बनाया जा रहा है। सात नंबर का क्वेश्चन है, सात नंबर का क्वेश्चन कर रहा है एक सौ की एक सौ रुपया का जो है एक सौ रुपया की एक वस्तु की कीमत पहले दस परसेंट बढ़ा दी जाती है, प्रस्ताव में दस परसेंट और बढ़ा दी जाए जाती है, तो तदनुसार कुल वृद्धि वृद्धि कितने रुपया की हो जाती है, ये पूछा गया। दो बार वृद्धि हो रहा है, ये सौ रुपया का वस्तु है, सौ रुपया का वस्तु है, दस परसेंट की दो बार वृद्धि हो रहा है, तो करना क्या है भाई, ये वस्तु जो सौ रुपया का दिया है ये जो है आपको फंसाने के लिए दिया है और कुछ करने के लिए ये दिया नहीं है। इस सौ रुपया का कोई मायने है नहीं। ये पूछा कितना परसेंट का है, तो चलिए कितना परसेंट का है वृद्धि पूछा गया ना, कितना रुपया की, कितना रुपया की वृद्धि होगा। तो वृद्धि जो है भाई आपको निकालना है।
तो निकालना जो है आपको दस का वृद्धि हो रहा है, फिर दस हो रहा है, इसी को जो है दस दस का हो रहा है, फिर दस प्लस दस गुना दस बटा एक सौ, दो जीरो दो जीरो कैंसिल, ये इक्कीस प्रतिशत का वृद्धि होगा। और आठ नंबर का क्वेश्चन है, आठ नंबर क्वेश्चन है, यदि एक बिल पर दी गई पैंतीस परसेंट कटौती और उत्तर में बीस परसेंट की दो कटौती का अंतर बाईस है तो दो बाईस है तो बिल की धनराशि क्या है। चलिए बोला गया है दो धनराशि, तो सबसे पहले जो है दो कटौती दिया है तो इसमें एक छुपा हुआ है जो कि बीस परसेंट की दो कटौती कहा गया है और पैंतीस का एक है। तो सबसे पहले हम क्या मान लेते हैं, एक सौ परसेंट, ये एक सौ है, एक सौ जो है पहले पैंतीस परसेंट का दे रहा है, पैंतीस परसेंट का मतलब हो गया आपका पैंसठ रुपये। दोबारा जो है आपको बीस परसेंट का छूट दे रहा है, हो गया कितना भाई, अस्सी। अब अस्सी पर भी जो है बीस परसेंट का छूट दे रहा है, कितना, अस्सी बटा एक सौ, ये दो जीरो, ये दो जीरो कट गया, कट गया। ये आपका हो गया पैंसठ यहाँ है और अठी अठी चौंसठ ये है। तो देखिए आपका अंतर कितना आ रहा है भाई, देखिए अंतर कितना आ रहा है, एक का अंतर है, एक का अंतर है, एक बराबर कितना है, इसी का अंतर बराबर दिया है बाईस, तो एक सौ बराबर पूछा गया, तो बाईस बट्टा एक गुना एक सौ, इसका आ जाएगा बाईस पर डबल जीरो, ये बाईस सौ, ये आपका आंसर आ गया। अब चलिए ये लास्ट क्वेश्चन है, ये नौ नंबर क्वेश्चन जो है आपका लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का। यदि आप नए हैं तो वीडियो, वीडियो को आप देखें हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा लीजिए, और यदि आप Facebook, Facebook पर भी आते हैं तो Facebook आईडी है मेरा, एफ बी है आपका, मेरा Facebook आईडी हुआ आपका, ये मेरा है Rajnish Kumar के नाम से, R A J N I S H Rajnish Kumar. Teligram पे जाइएगा, Teligram मैथ, math star का नाम लीजिएगा, मैथ स्टार, ये आपका होगा Teligram का।
ये Teligram का चैनल, Teligram का आईडी हो गया। ये आप तो वहाँ पर भी जाके आप सब्सक्राइब कर लीजिए, फेस ये Teligram से जुड़ जाइए, आपका वहाँ पीडीएफ मिल जाएगा और आपको Facebook पर भी आपको सारा वीडियो मिलने के देखने के लिए मिलेगा, आप वहाँ से भी आप देख सकते हैं। तो चलिए हम आपसे बात करते हैं नौ नंबर का क्वेश्चन। नौ नंबर का क्वेश्चन का कहना क्या है, जो हम आपको पढ़ देते हैं, आपको क्वेश्चन बोर्ड पे दिखता होगा। तो नौ नंबर का क्वेश्चन यह कह रहा है कि सोलह रुपया आलू के भाव में सोलह रुपया किलो से अठारह रुपया किलो होने पर एक गृहिणी गृहिणी को आलू की खपत कितनी प्रतिशत कम करने कर देनी चाहिए कि इस पर इस पर खर्च ना बढ़े। तो भाई देखिए क्या क्या रहा है, सोलह रुपया पहले था, अभी कितना हो रहा है अठारह। तो इस पर यदि हमको खपत नहीं लाना हो तो जब खपत नहीं लाएंगे तो सामान तो भाई कम लाएंगे, तो या तो समय सामान तो हमको कम लाना पड़ेगा यदि उतना ही रुपया हम लाना है। तो हमको सोलह से अठारह हो रहा है, तो हम क्या क्या रहे हैं, दो बढ़ रहा है। किससे बढ़ रहा है भाई, सोलह से बढ़, जिससे पूछे उसको नीचे, जिससे पूछे उससे उसको नीचे। तो कितना हो रहा है वृद्धि का, दो। किससे, सोलह से बढ़ के हो रहा है ना, सोलह से अठारह हुआ था, सोलह गुना एक सौ। अब दो से कटा दीजिए और ये आठ हो जाएगा। इसको चार से कटाइएगा, चार दूनी आठ, चार से इसको कटाइए पच्चीस। पच्चीस को जब आप दो से भगा दीजिएगा आपका होगा बारह पूर्णांक एक बटे दो प्रतिशत। दूसरा में आप बोलिएगा तो इसको लिख सकते हैं बारह पॉइंट पाँच प्रतिशत। दोनों सेम ही आंसर है। यदि आपको बारह पूर्णांक एक बटे दो भी मिल जाए तो वहाँ आंसर आप टिक कर दीजिएगा, और बारह पॉइंट यदि पाँच मिल जाए तो उसको भी आप टिक कर लीजिएगा। तो आज का क्लास तो यहीं तक था। तो आप लोग सीख रहे हैं, सीखिए। वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, और इससे भी अच्छा अच्छा क्वेश्चन आपको सीखने के लिए मिलेगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।